हलो फ्रेंड थोर्मो स्टार्ड लगने का फैदा और नुस्कान क्या है इस वीडियो में देखेंगे सबसे पहले लगने से फैदा क्या थोर्मो स्टार्ड भाल्प ये इंजिन को सही टेंपरेचर प्रवाइड करता है जल्दी से टेंपरेचर प्रवाइड कर देता है 90 से 95 डिगरी तक जल्दी से temperature लेके जाता है Continuous 80 से 90 डिगरी तक सही performance इंजिन को बड़िया चलाता है इसे निकाल के फेग देने से क्या-क्या नुस्कान होता है First में इसे निकाल के फेग देने से तिन बड़ा नुस्कान हो सकता है First इंजिन का लाइब खतम आदमी का सर पर धरत हो तो क्या होता है तो दिमाग गरम हो जाता है तो सेम प्रोसेस इंजिन में तो ऐसे ही 80 से 90 डिगरी तक ये मेंटेन करके रखता है continuous और इसे निकाल देने से इंजिन का लाइब खतम हो जाता है फर्मो स्टार्ट भाल्ब में पतला सा रस्ता रहता है उलांड 80 से 90 डिगरी तक ये मेंटेन करता है और निकाल देने से ये डाइरेक हो जाता है गैस्केट कटने का चांस होता है और इंजिन का लाइब खतम हो जाता है आप गरम इलाके में रहते हो 30 परसंट आपका इंजिन में एफेक्ट करता है यदि आप थंड़ा इलाके में रहते हो 100 परसंट ये इंजिन को एफेक्ट करता है पेसेस में होस पाइप और गैसकेट का फटने का चांसेस होता है ये क्यूं पता है हमने थर्मो स्टार्ड भाल को निकाल दिया तो थर्मो स्टार्ड का रास्ता होता है अंदर और बाहर जाने का फ्लो होने का वो होता है बहुती छोटा होता है हम उसे निकाल के फेग देने से जो एल्बो का रास्ता है बहुत बड़ा होता है फ्लो फ्लो बहुत स्पीट से जाने लगता है स्पीट से जाने से फोस पाइप और गैसकेट का अन बालंस हो जाता है फोस पाइप और गैसकेट का फटने का चान्स जादा होता है उसका प्रेसर अन बालंस अन लिमिटेट हो जाता है जितना गाड़ी चलाएंगे कोई ना कोई पाइप या गैसकेट फटने का जादा रहता है इन नमबर माइलेज खराब हो जाता है अगर थर्मो स्टार्ट का भाल निकाल के फेक देने से थर्मो स्टार्ट वाल अगर आप निकाल देते तो गाड़ी जल्दी से गरम नहीं होगा गाड़ी थंडा रहेगा फिर आपके लिए नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक में लेके आऊंगा